नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल MGV पर। और हम आज बात करने वाले हैं हाल फिलहाल में आई हॉट स्टार पर The Empire, जो controversy है जिसके ऊपर आजकल चर्चा भी हो रही है कि Babur लुटेरा था या ग्लोरियस सम्राट था। तो हम आज उसी पर बात करेंगे The Empire पर। मैंने भी कुछ देखा, मैंने भी हॉट स्टार पर देखी है The Empire, तो मुझे ऐसा कुछ नहीं लगा कि Babur को बहुत अच्छा सम्राट दिखाया गया है और या सम, भारत पर उसने अच्छा समृद्ध बनाया है, ऐसा कुछ नहीं दिखाया गया है। तो मैं उन लोगों से कहना चाहूँगा जो हॉट स्टार को अनइंस्टॉल करते हैं और बेमतलब को बात का बतंगड़ बनाते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो आपको मैं एक मार्केटिंग की नज़र से बता दूं, जो डिजिटल मार्केटिंग है उसकी नज़र में जो ये लोग बेमतलब उसका हवा बनाते हैं कि ये गलत है, इसको ऐसा नहीं करना चाहिए, तो मैं आपको बता दूं इसको नेगेटिव मार्केटिंग बोलते हैं। जब आप कुछ हल्ला करते हो कि इसको हटा दो, ये कर दो, जो लोग नहीं देखना चाहते किसी चीज़ को, तो वो लोग उनको प्रेरित करते हैं कि आप इस मूवी को देखो। ये काम कर कर सोशल मीडिया पर हवा बनाकर कि दा ये, ये फलाना मूवी ऐसी थी, इसमें हमारा ये ऐसा दिखाया गया, हाँ हमारे देश को बदनाम किया गया, ऐसा कुछ नहीं है। आपको सिंपल सा ये है कि जितना शोर मचाओगे आप उतनी ही वो ज़्यादा उसकी पब्लिसिटी बढ़ती है। तो the, The Empire की भी ऐसा ही हुआ। आप बहुत सारी मूवी देख लो, पद्मावती देख लो, पद्मावती में लोगों ने बड़ा हंगामा किया कि इसमें रानी पद्मावती को ये करा है, मनी गंद गलत दिखाया है, ऐसा कुछ नहीं है। आप पहले कुछ चीज़ों देखो, स्टडी करो कि क्या करना चाहिए, क्या दिखाया गया है, तो तब उस पर हल्ला करो। तो The Empire में भी हम यही बात कर रहे हैं कि The Empire में भी ऐसा कुछ नहीं है कि Babur को ऐसा दिखाया गया है कि बहुत अच्छा सम्राट था। तो मैं आपको बता दूं, मैंने जो मेरी जो स्टडी कहती है कि Babur एक लुटेरा था, लुटेरा है और लुटेरा ही रहेगा। ये तो हमारे जो बुक हैं इनमें हमें जो पढ़ाया गया, इतिहास को जो पढ़ाया गया हमें, वो गलत है। हमें उसकी नज़र से नहीं देखना चाहिए, हमें अपनी भी स्टडी करनी चाहिए। जो मूवी में दिखाया गया उसके हिसाब से वो क्या बनता है, उसके हिसाब से भी वो लुटेरा ही बनता है The Empire के हिसाब से भी। किसी की नज़र कैसी होती है और किसी की नज़र क्या होती है। तो मेरी नज़रों में लुटेरा था, एक डरपोक था, जान बचाकर अपनी कहीं से कहीं भागता रहता था, कभी उस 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 देश तो कभी उस देश। तो मैं आपको बता दूं, The Empire की जो स्टार्ट होता है उसके राज्य फरगाना से स्टार्ट होता है। फरगाना पर जब वो गद्दी पे बैठता है तो बनता कैसे है वो, फरगाना की गद्दी पर बैठने का हकदार कैसे बनता है? उसकी जो नानी है थी Babur की, उसने इसके पिता की हत्या की और इसको बादशाह बनवाया फरगाना का।
और इसके बाप के, Babur के बाप के पीछे लगा हुआ था Shabani khan का एक और लुटेरा। जैसे कि आप देखते हो, हालांकि मोमडनों में यही होता है, मुस्लिम जो मुगल साम्राज्य ये होते हैं, इन, इनमें ऐसे ही होते हैं कि गद्दी पर जब बैठा जाता है तो अपने बाप के या चाचा को हत्या कर दी जाती है, तब वो गद्दी बैठता है। ऐसे ही हुआ, Babur की जो नानी थी उसने इसके बाप को मारा और इसको गद्दी बैठाया। ये जाता है Shabani khan से बदला लेने के लिए, युद्ध करने के लिए, अपना राज्य छोड़कर सेना लेकर सारी। जब ये उधर उसे दूसरे समरकंद को जीतने के लिए जाता है तो समरकंद से बाहर निकलकर Shabani khan फरगाना पर कब्जा कर लेता है। अब ये इतना डरपोक किस्म का बादशाह था अपने राज्य का कि उसको समझौता करना पड़ता है कि मेरी फैमिली को छोड़ दे और फरगाना को रख ले, फरगाना राज्य को। बताओ, अपना फरगाना राज्य उसने ऐसे ही छोड़ दिया, तो वो क्या महान हुआ या योद्धा हुआ? कुछ नहीं, एक डरपोक था। फिर छः साल बाद फिर आक्रमण करता है Shabani khan समरकंद पर, Babur के पास। फिर वहाँ से भग-, वहाँ से बचने के लिए इसको अपनी बहन को देना पड़ता है, अपनी जान बचाने के लिए, जो इसकी बहन हरम में काम करती है Shabani khan के। Shabani khan इससे भी बड़ा लुटेरा था। Shabani khan ने इसके बहन के साथ हरम में रखा, उसके साथ बहुत सारी वो की, तब ये अपनी वहाँ से जान बचाकर भागा। वहाँ, वहाँ से निकल कर ये दूसरे राज्य गया, वहाँ किसी से शादी की। फारस राज्य की मदद से इसने शाबानी को हराया। फिर ये काबुल गया, काबुल से इसने शादी करी, वहाँ से शादी करने के बाद वहाँ की सेना से फिर वो हिंदुस्तान की तरफ बढ़ा। तो हिंदुस्तान आकर इसने जिसे, जिससे युद्ध लड़ा उसे भी धोखे से मारा, तब ये दिल्ली की सल्तनत पर बैठा। तो हिंदुस्तान पहले से ही समृद्ध था कि Babur ने आकर समृद्ध बनाया है, ये बनाया, नहीं, हिंदुस्तान पहले से भी समृद्ध है, क्योंकि हमारा हिंदुस्तान का जो इतिहास है वो ह-, कई सौ साल पुराना है, दूसरे देशों से बहुत पुराना है कि इस, कोई सम्राट, सम्राट आएगा और भारत को समृद्ध करेगा, नहीं, भारत पहले से भी समृद्ध था, भारत समृद्ध है, भारत समृद्ध था, भारत समृद्ध रहेगा। Babur को जो मेरी नज़रों में, मैंने जब इस हॉटस्टार की जो मूवी है The Empire, मैंने जिसे देखकर जो स्टडी किया, मेरी नज़रों में तो वो एक भगोड़ा किस्म का इंसान था जो अपनी बहन की रक्षा नहीं कर सकता। अरे हिंदुओं में तो ऐसा होता है कि बहन की रक्षा करने के लिए सामने वाली गर्दन काट दी जाती है, जब तक रक्षा, बेशक अपनी जान चली जाए पर बहन की रक्षा की जाती है। इसने अपनी बहन को Shabani khan को देता, तब वहाँ से निकल कर आता है।
तो कौन सा राजा हुआ ये? क्या बादशाह बना ये? डरपोक है। तो मैं KabirKhan से कहना चाहता हूँ कि इसको ग्लोरियस मत बनाओ। ये ग्लोरियस नहीं था, ये एक निहायती डरपोक किस्म का सम्राट था। वो तो भारत है में कोई भी आ जाओ उसको अपना ही लेता है। तो हमारे देश की तो मिट्टी ही ऐसी है। और मैं उन लोगों से भी यही कहना चाहूँगा कि बेमतलब कंट्रोवर्सी ना किया करें किसी चीज़ को लेकर। जो नहीं देखना चाहता ऐसी मूवी को, वो उसको भी आप देखने के लिए प्रेरित करते हो। ये एक नेगेटिविटी मार्केटिंग होती है, कुछ ना कुछ गलत डाल दो जिससे कि पब्लिक शोर मचाएगी। तो आप लोगों का धन्यवाद मेरे चैनल सुनने के लिए, देखने के लिए। इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।